Hello students, welcome back to my YouTube channel. Students, आज हम class 10 chapter 10 का introduction पार्ट और 10.1 को कवर करेंगे इस वीडियो में। I hope आपको ये अच्छे से समझ आ जाएगा। तो फर्स्ट हम इसका introduction देखते हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपको circle में पता होना चाहिए कि कौन किसे इस चैप्टर के लिए आपको non intersecting part, tangent part और सीकेंट पार्ट आपको ये पता होना चाहिए क्या होते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम इसको समझने की। बच्चों, अगर आपको एक circle दिया हुआ है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपको ये circle दिया है, ठीक है, अब इस circle से कोई एक लाइन है जो यहाँ से जा रही है, ठीक है, यहाँ से circle से थोड़ी दूरी पर एक लाइन जा रही है। फॉर एग्जाम्पल इसको हमने नाम दे दिया, ये है पी और क्यू। तो ये जो लाइन है इस circle से कहाँ ना किसी टच पॉइंट पे टच कर रही है, दूर जा रही है, तो इस लाइन को हम क्या बोलेंगे, नॉन इंटरसेक्टिंग, नॉन इंटरसेक्टिंग। ठीक है, अब यही चीज अगर कोई circle है आपका और उस circle से कोई लाइन टच करते हुए जा रही है, ठीक है, तो अगर कोई लाइन circle को टच करते हुए जा रही है तो उस लाइन को हम बोलेंगे उसकी टेंजेंट। क्या बोलेंगे, टेंजेंट। ठीक है, तो अब circle और ये लाइन टेंजेंट दोनों कहाँ पर एक दूसरे पर एक पॉइंट पर क्या करते हैं, मिलते हैं। ठीक है, इसी तरीके से आप यहाँ पर भी कोई पॉइंट लेके यहाँ पर एक टेंजेंट बना सकते हो, यहाँ पर कोई पॉइंट लेके यहाँ पर एक टेंजेंट बना सकते हो, यहाँ पर पॉइंट लेके एक टेंजेंट, मीन्स बहुत सारे टेंजेंट एक circle पे बन सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, कोई circle है, अब circle के यहाँ से अगर कोई पॉइंट जा रहा है, ठीक है, तो अब ये जो लाइन है आपकी, तो देखो आपकी कहाँ एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ है, दो पॉइंट। ठीक है, अगर वो टू पॉइंट पे आपके कट कर रही है तो उसे हम क्या बोलते हैं, सीकेंट। तो सीकेंट मीन्स क्या हो गया, जो टेंजेंट को क्या कर रही है, जो circle को क्या कर रही है, टू पॉइंट पे काट रही है। ठीक है, मीन्स एक circle के दो पॉइंट पर अगर कोई लाइन काट रही है तो उसे क्या बोलते हैं, सीकेंट बोलते हैं। ठीक है, तो आपको ये अच्छे से पता लग गया कि नॉन इंटरसेक्टिंग, टेंजेंट और सीकेंट। ठीक है, तो इसी से रिलेटेड आपकी जो है 10.1 है, ठीक है, तो उसको हम करते हैं। I hope आपको ये अच्छे से समझ आ गया है तीनों चीज़ें। तो स्टार्ट करते हैं हम 10.1।
Chapter 10.1 अगर आपने अच्छे से समझ ली तो आगे आपको exercise 10.2 करने में दिक्कत नहीं आएगी। तो हमने पहले 10.1 का करना है। Question number 1, how many tangent can a circle have? एक circle पर कितने टेंजेंट हो सकते हैं? तो हमने अभी Introduction पार्ट में देखा कि ये circle है, ठीक है, तो हम यहाँ से भी कोई टेंजेंट खींच सकते हैं, यहाँ से भी कोई टेंजेंट खींच सकते हैं, यहाँ से भी, मीन circle को किसी एक पॉइंट पर टच करते हुए हम टेंजेंट खींचते हैं। तो हम कितने भी टेंजेंट खींच सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा इन्फिनिट। तो हम क्या लिखेंगे इसका? इन्फिनिट, ठीक है। अब अगला आपको जो दिया है क्वेश्चन नंबर 2 में, वो दिए हुए हैं ब्लैंक्स। तो देखते हैं हमें, a tangent to a circle intersecting in dash point. एक टेंजेंट जो है, जो है वो circle को इंटरसेक्ट करती है कितने पॉइंट से? अब देखो ये जो circle है, अगर एक टेंजेंट की हम बात करें, एक टेंजेंट की बात करें तो कितने पॉइंट पे इसको इंटरसेक्ट करती है? एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है ना, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? 1 पॉइंट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट जो आपका है second, a line intersecting a circle in 2 point. एक लाइन जो है वो circle को 2 पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है, तो उसे क्या कहते हैं? ठीक है, हमने क्या देखा था, ये circle हो गया, ठीक है, तो एक लाइन हो गई और ये 2 पॉइंट पे इसको क्या कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है, तो उसे हम क्या बोलते थे, हम उसे कहते थे सीकेंट। नेक्स्ट देखते हैं हम third, a circle can have parallel tangent a at the most. एक circle में हो सकते हैं पैरेलल टेंजेंट, ठीक है, एक टेंजेंट बनी हुई है उसके पैरेलल कितने टेंजेंट हो सकते हैं, तो इसको भी हम क्या करेंगे, ड्रॉ करके देखेंगे। तो एक ये circle हो गया आपका, ठीक है, यहाँ पर एक टेंजेंट आपके दिया, तो इसके पैरेलल कितने टेंजेंट बन सकते हैं, एक हम यहाँ बना सकते हैं ना, टेंजेंट क्या हो, circle को टच करता हुआ है। अगर हम यहाँ बनाएँ तो ये इसके पैरेलल नहीं होगी, यहाँ बनाएँ तो इसके पैरेलल नहीं होगी, ठीक है, ऐसे कुछ बनाएँ तो इसके पैरेलल नहीं होगी। तो हम इसके पैरेलल कितने बना सकते हैं इसके, देखो अब इन्होंने क्या बोला है कि एक ए circle can have, एक circle में कितने हो सकते हैं पैरेलल टेंजेंट, तो ये दो पैरेलल हो सकते हैं ना इसमें, तो कितने पैरेलल हो सकते हैं, इसका आंसर आ जाएगा हमारा 2। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है कि the common point of a tangent और to a circle and the circle is called, क्या कह रहा है, common point of a tangent, किसी टेंजेंट का क्या हो गया, कॉमन पॉइंट, ठीक है, circle हो गया और ये टेंजेंट हो गया, इसका जो है कॉमन पॉइंट, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, अगर कोई circle किसी टेंजेंट को टच कर रहा है किसी पॉइंट पर, तो उस पॉइंट को हम कहेंगे पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। तो हम यहाँ पर आंसर क्या लिखेंगे, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट।
ओके स्टूडेंट्स, ये हमारी 10.1 कवर हो गई है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलना और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। ओके स्टूडेंट्स, आगे मिलते हैं हम exercise 10.2 में। अगर आपको 10.1 अच्छे से समझ आ गई तो आपको 10.2 अच्छे से समझ आ जाएगी। ठीक है, 10.2 थ्योरम मैंने आपको करवा दी है, आपने अगर अभी तक उसको देखा नहीं तो उसको ज़रूर देखा, उसका जो हमें लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रही हूँ, आप वहाँ से उसको देख लें। Okay students.